लोगों को अक्सर शिकायत होती है कि पुलिस अपराध होने के बाद मौके पर पहुंचती है, लेकिन Shahjahanpur पुलिस ने रात के अंधेरे में चल रही तमंचा फैक्ट्री पर filmy style में छापा मारा है। छापे का वीडियो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल भी है। इसमें पुलिस वाले ऐन मौके पर तमंचा बना रहे व्यक्ति को धर दबोचते हैं। आरोपी भी अचानक हुई छापेमारी से भौचक्का रह जाता है। viral video में देखा जा सकता है कि आरोपी के सामने देसी तमंचा बनाने के तमाम औजार रखे हैं। रात के अंधेरे में वो अपने काम में इतना मग्न है कि पुलिस के आने की उसे भनक तक नहीं लगती। इसी बीच पीछे से आकर पुलिस वाले पकड़ लेते हैं। इस बारे में खुद Shahjahanpur पुलिस ने ट्वीट करके इस मामले की जानकारी दी। एसपी ग्रामीण Shahjahanpur संजीव वाजपेयी ने बताया, मुखबिरों से जानकारी मिली थी, थाना कटरा में अवैध हथियारों की एक फैक्ट्री रात के अंधेरे में खेतों में चलाई जा रही है।
इसी क्रम में थाना कटरा की पुलिस द्वारा मुखबिर की सूचना के आधार पर एक अभियुक्त को शस्त्र बनाते हुए गिरफ्तार किया गया। इसके कब्जे से पांच तमंचे बरामद हुए, जिसमें चार तीन सौ पंद्रह बोर के और एक बारह बोर का तमंचा है। एक अर्धनिर्मित राइफल बरामद हुई, साथ ही जिंदा और खोखे कारतूस बरामद हुए तथा शस्त्र बनाने का फैक्ट्री का जितने उपकरण होते हैं वो बरामद हुए हैं। पूछताछ में उसने बताया कि इसका करीब एक हजार इस पर खर्च आ जाता है और तीन हजार में बेच देता है।
मौके पर पुलिस पहुंची तो एक शख्स तमंचा बनाता मिला, उसे पकड़ लिया गया। अवैध असले बनाने वाले सामान भी जब्त कर लिए गए। पुलिस के अनुसार आरोपी का नाम यादराम है, जो कि कटरा क्षेत्र का ही रहने वाला है। उसका कहना है कि ये मुनाफे का कारोबार है। एक तमंचा बनाने में एक हज़ार खर्च आता है, लेकिन वो तीन हज़ार में आसानी से बिक जाता है। इस तरह उसे दो हज़ार का लाभ होता है। चूँकि मुनाफा अच्छा था, इसलिए यादराम अपना पूरा समय इसी काम में लगाता है। इसकी कमाई से उसका घर चलता है। फिलहाल पुलिस इस पूरे मामले में पड़ताल कर रही है।